Hello Friends, मैं हूँ आन्नपुर्ना और आपका स्वागत है मेरे किछन में आज मैंने बनाया टमाटर और हरी मिर्च की चत्नी जो बहुती पाइसी है। तेस्ट ही है, इसके लिए मैंने लिया मोटी मिर्च, 2 तमाटर, इमली, कुछ लसुन की कलिया, तिल्ली, नमक, जीरा, धनियापती, उसके बाद तेल और तड़का लगाने के लिए, जीरा सरसो, करियापती, सुखी लाल मिर्च और थोड़ी सी हिंग, सबसे पहले मैंने रखा मैंने डाला एक लसुन को छिलके, लसुन डालकर मैंने इसे थोड़ा भून लिया है, उसके बाद मैंने डाला इसमें हरी मिर्च, हरी मिर्च ये पतली वाली नहीं है, मोटी साइस किया, अगर हम लोग पतली हरी मिर्च से बनाएंगे, तो चट्नी बहुत ज़्यादा तीख मैंने डख लिया है, डख कर निकाल के मैंने एक बार फिर से उसको मिक्स कर लिया है, उसके बाद अब मैं इसमें डाल रहे हूँ तिल्ली मैंने डाला है, अराउंड 3 स्पुन, तिल्ली की जगा आप चाओ तो मुमफल लिका इस्तमाल कर सकते हो, सिंपल हरी मिर्च का बनाए टाला हों तरण के लिए कंधना हर्ट आपक सब्सक्राइब करें स युअ किस्टी कृष्टी चुन करने चो करें चोंगे, ग्रेद्ट Dalga में तब तरण सब्सक्राइब करने में साली और बातर है कशल कर सके है माठीन हक्ते है इह को हेल्स पत्राइब और ढखके मैं इसे रख दे रही हूँ थंडा होने के लिए, ये थंडा हो गया है, अब मैं इने करूँगी ग्राइड, मैंने मिक्सिका जार लिया है, उसमें डाल रही हूँ टमाटर और हरिमेश, जिसको हमने भुन के रख लिया था, डाल के मैं इसको एकदम अच्छे से फा जोसा, चावल, रोटी, पराथा, किसी के भी साथ खा सकते हो, सभी की साथ इसका कॉंबिनेशन बहुत परफेक्ट रहता है, तेल गरम हो गया, उसमें मैंने तड़की वाली सारी चीजे डाल दी, सुखी लाल मिश डाली, ये चटनी बहुत जल्दी बनती है, और आप इसे बन अच्छा लगा हो, तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें, थैंक यू,